ओम शान्थी आठ जून दोहजार चौविस प्यारे मीठे बाबा के आज के मधुर महावाख्य पाज की मूली के कुछ फिशेश पॉइंट्स आज बाबा हमी समझाते कि हम बच्चों को ज्यान योग और पवित्रता की धारना से अपने क्यारेक्टर्स सुधारने हैं शरीर निर्वा अर्थ कर्म भी करना है नीद भी करनी है लेकिन याद की यात्रा को कभी भूलना नहीं है योग युक्त होकर ऐसा शुद्ध भोजन बनाना और खिलाना है जो खाने वाले का रिदय शुद्ध हो जाए जिस समय जो संकल्प जो संसकार इमर्ज करना चाहें वही संकल्प वही संसकार सहज अपना सकें ऐसे सुक्ष्म शक्तियों पर विजय प्राप्त करने वाले राज रिशी बनना हैं तुचहलिए सुनते हैं आज की भाबा की मीठी प्यारी मूर्ली उम्शांती बाबा कहते मीठे बच्चे याद से विकर्म विनाश होते हैं ट्रांस से नहीं ट्रांस तो पाई पैसे का खेल है इसलिए ट्रांस में जाने की आश नहीं रखो प्रश्न, माया के भिन-भिन रूपों से बचने के लिए बाप सब बच्चों को कौन सी एक सावधानी देते हैं उत्तर, बीचे बच्चे, ट्रांस की आश मत रखो ज्यान योग में ट्रांस का कोई connection नहीं मुख्य है पढ़ाई कोई ट्रांस में जाकर कहते हैं, हमारे में मम्मा आई, बाबा आया ये सब सुक्ष्व माया के संकल्प हैं, इनसे बहुत सावधान रहना है माया कही बच्चों में प्रवेश कर उल्टा कारे करा देती है इसलिए ट्रांस की आश नहीं रखनी है उम्च शैन्थी मीठे मीठे रूहानी बच्चे ये तो समझ गए हैं कि एक तरफ है भक्ती, दूसरे तरफ है ज्यान भक्ती तो अथा है और सिखाने वाले अनेक हैं शास्त्र भी सिखाते हैं, मनुष्य भी सिखाते हैं यहां ना कोई शास्त्र है ना मनुष्य है यहां सिखाने वाला एक ही रुहानी बाप है जो आत्माओं को समझाते हैं आत्मा ही धारन करती है पर्मपिता परमात्मा में ये सारा ज्यान है 84 के चक्र का उनमें नौलेज है इसलिए उनको भी स्वधर्शन चक्रधारी कह सकते हैं हम बच्चों को भी बे स्वधर्शन चक्रधारी बना रहे हैं बाबा भी ब्रह्मा के तन में है इसलिए उनको प्रामन भी कहा चाह सकता है हम भी उनके बच्चे ब्रामन सोदेवता बनते हैं अब बाप पैठ याद की यात्रा सिखलाते हैं इसमें हठ योग आदी की कोई बात नहीं में लोग हठ योग से ट्रांस आदी में जाते हैं ये कोई बड़ाई नहीं है ट्रांस की बड़ाई कुछ भी नहीं है ट्रांस तो एक पाई पैसे का खेल है तुम्हें ऐसे कभी किसी को नहीं कहना है कि हम ट्रांस में जाते हैं, क्योंकि आजकल वितायत आदी में जहां तहां धेर के धेर ट्रांस में जाते हैं, ट्रांस में जाने से ना उनको कोई फाइदा है, ना तुमको कोई फाइदा है, बाबा ने समझ दी है, ट्रांस में न तो याद की यात्रा है, न ज्यान है, ध्यान अत्वा ट्रांस वाला कभी कुछ भी ज्यान नहीं सुनेगा, न कोई पाप भस्म होंगे, ट्रांस का महत्व कुछ भी नहीं है, बच्चे योग लगाते हैं, उनको कोई ट्रांस नहीं कहा जाता है, याद से विकर्म विनाश होंगे, ट्रांस से विकर्म विनाश नहीं होंगे बाबा साफधान करते हैं कि बच्चे ट्रांस का शौक मत रखो तुम जानते हो इन सहन्यासियों आदी को ग्यान तब मिलता है जब की विनाश का समय होता है भल तुम उन्हें ऐसे निमंत्रन देते रहो लेकिन ये ग्यान उनकी कलश में जल्दी नहीं आएगा जब विनाश सामने देखेंगे तब आएंगे समझेंगे अब तो मौत आया की आया जब नजदीक देखेंगे तब मानेंगे उन्हों का पाठ ही अंतमे है तुम कहते हो अब विनाश आया की आया, मौत आना है, वे समझते हैं, इन्हों के ये कपोड़े हैं, तुम्हारा ज़ार धीरे धीरे भड़ता है, सन्यासियों को सिर्फ कहना है कि बाप को याद करो, ये भी बापने समझाया है कि तुमको आखे बंद नहीं करनी है, आखे होंगी तो बाब को कैसे देखेंगे हम आत्मा हैं परम पिता परमात्मा के सामने बैठे हैं वे देखने में नहीं आता है लेकिन ये ज्ञान गुद्धी में है तुम बच्चे समझते हो परम पिता परमात्मा हमको पढ़ा रहे हैं इस शरीर के आधार से ध्यान आदी के कोई बात ही नहीं, ध्यान में जाना कोई बड़ी बात नहीं है, ये भोग आदी की ट्रामा में सब नूद है, सर्वेंट बन भोग लगा कर आते हो, जैसे सर्वेंट लोग बड़े आत्मी को खिलाते हैं, तुम भी सर्वेंट हो, देवताओं को भोग लगाने चाते हो, वहें हैं फरिष्टे, वहां ममा बाबा को देखते हैं, वहें संपूर्ण मूर्ती भी एम अबजेक्ट है, उनको ऐसा फरिष्टा किसने बनाया, बाकी ध्यान में जाना तो कोई बड़ी बात नहीं है, जैसे यहां शिर्व बाबा तुमको बढ़ाते हैं, वैसे वहां भी शिर्व ब बाकी ट्रांस आदी को कुछ भी महत्व नहीं देना है, कोई को ट्रांस दिखलाना ये भी पचपन है, बाबा सबको सावधान करते हैं, ट्रांस में मत जाओ, इसमें भी कई बार माया प्रवेश हो जाती है, ये पढ़ाई है, कल्प कल्प बाप आकर तुमको पढ़ाते हैं अभी है संगम यूग, तुमको ट्रांसफर होना है, ड्रामा के प्लान अनुसार, तुम पाट बजा रहे हो, पाट की महिमा है, बाप आकर पढ़ाते हैं, ड्रामा अनुसार, तुमको बाप से एक बार पढ़कर मनुश्य से देवतां जरूर बनना है, इसमें बच्चों को खुशी होती है, हम बाप को भी और रचना के आदी मद्धित अंत को भी जान गए हैं, बाप की शिक्षा पाकर वहाद हर्शित होना चाहिए, तुम पढ़ते ही हो नई दुनिया के लिए, वहाँ है ही देवताओं का राच्य, तु जरूर पूरुशोत्तम संगम यूग पर पढ़ना होता है, तुम इस दुख से चूट कर सुख में जाते हो, यहां तमोप्रधान होने कारण तुम बीमार आदी होते हो, यह सब रोग मिठ जाने हैं, मुख्य है ही पढ़ाई, इनसे ट्रांस आदी का कनेक्शन नहीं है, यह बड़ी बात नहीं है, बहुत जगे, ऐस ध्यान में चले जाते हैं, फिर कहते हैं, मम्मा आई, बाबा आया, बाप कहते हैं, यह कुछ भी नहीं है, बाप तो एक ही बात समझाते हैं, तुम जो आधा कहे, दे अभिमानी बन पड़े हो, अब दे ही अभिमानी बन बाप को याद करो, तो विकर्म विनाश हो, इसको य योग कहने से यात्रा नहीं सिध होती। तुम आत्माओं को यहां से चाना है, तमो प्रधान से सतो प्रधान बनना है। तुम अभी यात्रा कर रहे हो। उन्हों का जो योग है, उसमें यात्रा की बात नहीं। हठ योगी तो डेर हैं, वह है हठ योग, यह है बाप को याद करना। बाप कहते हैं, मीचे मीचे बच्चों अपने को आत्मा समझो। ऐसे और कोई कभी नहीं समझाएंगे। यह तो है पढ़ाई, बाप का बच्चा बना, फिर बाप से पढ़ना और पढ़ाना है। बाप कह पे हैं, तुम म्यूजियम कोलो, आपे ही तुम्हारे पास आएंगे। बुलाने की तकलीफ नहीं होगी। कहेंगी यह ग्यान तो बड़ा अच्चा है, कभी सुना नहीं है। इसमें तो कैरेक्टर सुधरते हैं। मुख्य है ही पवित्रता, जिस पर ही हंगा में आदी होते हैं, बहुत फेल भी होते हैं, तुम्हारी अवस्ता ऐसी हो जाती है, जो इस दुन्या में होते हुए, उनको देखते नहीं हैं। खाते पीते भी तुम्हारे बुद्धी उस तरफ हो। जैसे बाप नया मकान बनाते हैं, तो सबकी बुद्धी नए मकान तरफ चली जाती है अभी नई दुनिया बन रही है, बेहत का बाप, बेहत का घर बना रहे हैं, तुम जानते हो हम स्वर्गवासी बनने के लिए पुरुशार्थ कर रहे हैं, अब चक्र फूरा हुआ है, अब हमको घर और स्वर्ग में जाना है, तो उसके लिए पावन भी सरूर बनना है, याद क विगन पढ़ते हैं, इसमें ही तुम्हारी लड़ाई है, पढ़ाई में लड़ाई की बात नहीं होती, पढ़ाई तो बिल्कुल सिंपल है, चुरासी के चक्र की नौलिज तो बहुत सहज है, बाकी अपने को आत्मा समझ, बाप को याद करो, इसमें है मेहनत, बाप कहते हैं याद की यात्रा भूलो मत, कम से कम, आठ खंटा तो जरूर याद करो, शरीर निर्वा के लिए कर्म भी करना है, नींद भी करनी है, सहच मार खैनाम, अगर कहीं नींद न करो, तो ये हठ योग हो गया, हठ योगी तो बहुत हैं, बाप कहते हैं, उस तरफ कुछ भी नहीं दे तुम आत्माई हो, आत्माही शरीर ले पाट बजाती है, डॉक्टर आदी बनती है, परन्तु मनुष्य देहे अविमानी बन पड़े हैं, मैं फलाना हूँ, अभी तुम्हारी बुद्धी में है, हम आत्मा हैं, बाप भी आत्मा है, इस समय तुम आत्माउं को परम पिता प अलग रहे बहुकाल, कल्प कल्प मिलते हैं, बाकी चू भी सारी दुन्या है, वे सब देह अभिमान में आकर, देह समझ कर ही पढ़ते पढ़ाते हैं, बाप कहते हैं, मैं आत्माउं को पढ़ाता हूँ, जज, बेरिस्टर आदी भी आत्मा बनती है, तुम आत्मा सतो पवित्र थी फिर तुम पाट पजाते बजाते सब पतित बने हो तब पुकारते हो बाबा आकर हमको पावन आत्मा बनाओ बाब तो है ही पावन ये बात जब सुने तब धारना हो तुम बच्चों को धारना होती है तो तुम देवता बनते हो और कोई की बुद्धी में बैठ तुम भी भक्ती करते करते देह अभिमानी बन जाते हो अब बाप कहते हैं बच्चे आत्म अभिमानी बनो हम आत्माओं को बाप इस चरीर द्वारा पढ़ाते हैं घड़ी घड़ी याद रखो ये एक ही समय है जब आत्माओं का बाप परंपिता पढ़ाते हैं बागी तो सारे ड्रामा में कभी पाठ ही नहीं है सिवाए इस संगम युक के इसलिए बाप फिर भी कहते हैं मीजे मीजे बच्चों अपने को आत्मा निश्चे करो बाप को याद करो ये बड़ी उची यात्रा है चढ़े तो चाके वेकुंठ रस व हो जाते हैं फिर भी स्वर्ग में तो आएंगे लेकिन पद बहुत कम होगा ये राजाई स्थापन हो रही है इसमें कम पद वाले भी चाहिए सब थोड़े ही क्यान में चलते हैं फिर तो बाबा को बहुत बच्चे मिलने चाहिए अगर मिलते हैं तो भी थोड़े टाइम के क्योंकि बहुत सर्विस की है जो बहुत सर्विस करते हैं वहें बड़ा राजा बनते हैं देलवाडा मंदिर में तुम्हारा ही यादकार है तुम बच्चियों को तो बहुत टाइम निकालना चाहिए तुम भोजन आदी बनाते हो तो बहुत शुद भोजन याद में बैच बनाना चाहिए, जो किसको खिलाएं, तो उनका भी हृदे शुद्ध हो चाहे, ऐसे बहुत थोड़े हैं, जिनको ऐसा भोजन मिलता होगा, अपने से पूछो, हम शिप बाबा की याद में रहकर भोजन बनाते हैं, जो खाने से ही उनके हृदे पिखल चाहें, घड़ी- भूल जाती है, बाबा कहते हैं, भूलना भी ड्रामा में नूंध है, क्योंकि तुम सोला कला तो अभी बने नहीं हो, संपूर्ण बनना जरूर है, पूर्णिमा के चंद्रमा में कितना तेज होता है, फिर कम होते होते लगीर जाकर रहती है, खोर अंधियारा हो जाता है, फ तुम्हारी आत्मा संपूर्ण बन जाएगी, तुम चाहते हो महाराजा बने, परंतु सब तो बन न सके, पुरिशार्थ सबको करना है, कोई तो कुछ पुरिशार्थ नहीं करते, इसलिए महारती घोडे सवार प्यादी कहा जाता है, महारती थोड़े होते हैं, प्रजा वा ल तुम्हारे में भी कमांडर्स, मेजर्स, कैप्टन हैं, प्यादे भी हैं, तुम्हारे भी ये रुहानी सेना है न, सारा मदार है याद की यात्रा पर, उनसे ही बल मिलेका, तुम हो गुप्त वॉर्यर्स, बाप को याद करने से विगर्मों का जो किच्ड़ा है, वे भस्म ह बाप कहते हैं, धन्दा धोरी भल करो, बाप को याद करो, तुम चनचन मांतर के आशिक हो, एक माशुक के अव्य माशुक मिला है, तो उनको याद करना है, आगे भल याद करते थे, परन्तु विकर्म विनाश थोड़े ही होते थे, बापने बताया है, तुमको यहां, तमो प्रधान से सतो प्रधान बनना है, आत्मा को ही बनना है, आत्मा ही मेनत कर रही है, इसी चन्म में तुम्हें जन्म चन्मांतर की महल को उतारना है, यह है मृत्यू लोक का अंतिम जन्म, फिर जाना है अमर लोक, आत्मा पावन बनने भी गिर तो जा नहीं सकती, सब को अपन अपना हिसाब किताब चुक्तू करके जाना है अगर सजाएं खाकर जाएंगे तो पद कम हो जाएगा जो सजा नहीं खाते हैं वे सिर्फ माला के आठ दाने कहे जाते हैं नौरतनों की ही अंगूठी आदी पंती है ऐसा बना है तो बाप को याद करने की बहुत मेहनत करनी है अच्छा मीठे मीठे सिकिलते बच्चों प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉनिग रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को दिल वर्जान से क्वा प्रेम से नमस्ते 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 जी गुद मॉनिंग बाबा, शुक्रिया बाबा, धारना के लिए मुख्य सार, पहला पॉइंट, संगम युक्वर, स्वेम को ट्रांस्पर करना है पढ़ाई और पवित्रता की धारना से अपने कैरेक्टर सुधारने है, ट्रांस आदी का शौक नहीं रखना है दूसरा पॉइंट, शरीर निर्वह अर्थ कर्म भी करना है, नींद भी करनी है, हठ योग नहीं है, लेकिन याद की यातरा को कभी भूलना नहीं है योग योगत होकर ऐसा शुद्ध वोजन बनाओ और खिलाओ जो खाने वाले का रिदय शुद्ध हो जाए वर्दान अपनी सूक्ष्म शक्तियों पर विजयी बनने वाले राज रिशी, स्वराज्य अधिकारी आतमा भव करमेंद्रिय जीत बनना तो सहच है लेकिन मन, बुद्धी, संसकार इन सूक्ष्म शक्तियों पर विजयी बनना ये सूक्ष्म अभ्यास है जिस समय जो संकल्प, जो संसकार इमर्ज करने चाहें वही संकल्प, वही संसकार सहच अपना सकें इसको कहते हैं सूक्ष्म शक्तियों पर विजय, अर्थात, राज, रिशी, स्थिति अगर संकल्प शक्ति को ओर्डर करो कि अभी अभी एकाग्रचित हो जाओ, तो राजा का ओर्डर उसी घड़ी, उसी प्रकार से मानना यही है राज्य अधिकार की निशानी, इसी अभ्यास से अंतिम पेपर में पास होंगे स्लोगन सेवाओं से जो दुआएं मिलती हैं, यही सबसे बड़े से बड़ी देन हैं, ओम शान्ति